Hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी कार्य पत्रिका चौंतीस के बारे में, ठीक है। हिंदी अक्षरों के महत्व के बारे में जानेंगे। आज की तिथि क्या है? आज की तिथि है बेटा सोलह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस है और कक्षा छः की है। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस कार्य पत्रिका को चालू करने से पहले बच्चों बता दूँ, लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट हमने कर दिया। अगर आप कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करके विन होना चाहते हो बहुत सारे प्राइसेस को, तो वीडियो को कर लो लाइक, चैनल को कर लो subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट जरूर करना, साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना। राइटिंग कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करने के लिए कमेंट में बताइएगा, हम आपको लिंक देंगे जहां से आप ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है, प्यारे बच्चों, पिछली कार्यपत्रिका में हमने लेखक गुणकार भोले द्वारा निबंध अक्षरों के महत्व को पढ़ा, जिसमें हमने अक्षरों की खोज एवं अक्षरों के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त की और यह पता लगाया कि अक्षरों की खोज किसने कब और कैसे की। तो चलिए आज हम जो है पाठ के अंतिम भाग को पढ़ लेते हैं। तो बेटा इसका अंतिम भाग क्या है? अक्षरों की खोज मनुष्य ने सबसे पहले खोजी है। अक्षरों की खोज करने के बाद मनुष्य ने अपने विचारों को लिख कर जो है रखने लगे। इस प्रकार एक पीढ़ी से ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी और अक्षरों की खोज के महत्व के बाद 6000 सालों में मानव जाति का तेजी से विकास हुआ। वह महत्व है, यह महत्व है कि अक्षरों का और उससे बने हुए लिपि का अंततः सबको अक्षरों की कहानी मालूम होने लगी। आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते हैं, लिखते हैं, वह कब बनाए गए और कहाँ बनाए गए और किसने बनाया, यह जानना जरूरी भी है। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है, ठीक है। ऊपर गद्यांश को पढ़ें और नीचे प्रश्नों के उत्तर देने हैं। मनुष्य ने सबसे बड़ी खोज कौन सी है? तो सबसे बड़ी खोज कौन सी है? अक्षरों की, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, मनुष्य अपने विचारों को कब लिख कर रखने लगा? तो अक्षरों की खोज के बाद या अक्षरों की खोज, अक्षरों की समझ बनने के बाद या अक्षरों को पढ़ने के बाद या अक्षरों को बोलने के बाद। तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो बेटा इसका आंसर आप देख लो, अक्षरों की खोज करने के बाद यहाँ पर लिखा है, तो यहाँ पर भी हो जाएगा अक्षरों की खोज करने के बाद। इसके बाद अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले 6000 वर्षों में मानव जाति डैश से विकास हुआ, तो तेजी से विकास हुआ। इसके बाद क्या है, अक्षरों का और उनसे बनी लिपियों का क्या महत्व है? तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर आप लिख लीजिए, ठीक है। अक्षरों का और उनसे बनी लिपियों का यह महत्व है कि आज हम उनके माध्यम से उनकी कहानी और उन खोज के बारे में मालूम पड़ रहा है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, इसे आप उत्तर के रूप में लिख लेना। ठीक है, तो इसके बाद बेटा एक गतिविधि आपको दी गई है जिसमें लिखा है लिखित और मौखिक भाषा के लाभ और हानि के विषय पर क्या है चर्चा करें। तो चलिए इसका उत्तर मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो बच्चों इसका आंसर आप लिख लें। ठीक है, लिखित भाषा लिखी जाती है, लिखित भाषा के द्वारा किसी बात को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है और इसके कारण ही लिखित भाषा हमें इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है और इसे सीखने के समय लगता है। दैनिक जीवन में हम इसका बहुत अधिक प्रयोग हो सकता है और इसके ज़रिए एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ज्ञान पहुंच रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, इस गतिविधि का आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसे आप नोट डाउन कर लेना। ठीक है, तो बच्चों अगर आप चाहें, ठीक है, उसी में आगे थोड़ा सा क्या है बढ़ाकर लिख सकते हैं, क्योंकि उसमें मौखिक भाषा के बारे में भी बोला गया है, तो आप चाहें एक दो लाइन लिख सकते हैं कि मौखिक भाषा का इस्तेमाल हम अपने दैनिक कार्यों में करते हैं और इसे सीखना बहुत आसान है। जन्म के साथ ही बच्चा माता-पिता के जो वार्तालाप सुनकर जो है भाषा का ज्ञान पाने लगता है। ठीक है, तो ये भी आप लिख सकते हो। ठीक है, इन दोनों को मिलाकर अगर आप लिखोगे तो ज़्यादा सही है। ठीक है, तो ये गतिविधि का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं आगे क्या दिया है। तो बच्चों आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या है यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।